नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल jeev aushadhi पर। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर जिसका नाम है सफेद दाग के लिए डाइट। सफेद दाग एक स्किन कंडीशन है जिसमें स्किन पर व्हाइट पैचेस डेवलप हो जाते हैं। इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने वाले हैं कि कैसे आप अपनी डाइट को सुधार के सफेद दाग को मैनेज कर सकते हैं। स्टेप वन, सफेद दाग के बारे में समझना। सफेद दाग एक स्किन कंडीशन है जिसमें स्किन पर व्हाइट पैचेस डेवलप हो जाते हैं, लेकिन इससे ज्यादा समझना और डेप्थ में जानने से आपको अपने Diet Plan बनाने में मदद मिलेगी। सफेद दाग एक ऑटोइम्यून कंडीशन है, यानी कि इसमें आपकी खुद की इम्यून सिस्टम आपके शरीर के मेलानिन प्रोड्यूसिंग सेल्स को अटैक करती है। मेलानिन एक पिगमेंट होता है जो हमारी स्किन, हेयर और आईज का कलर डिसाइड करता है। जब मेलानिन प्रोडक्शन में समस्या होती है तो स्किन पर व्हाइट पैचेस दिखाई देते हैं। इस कंडीशन के कारण और संप्रभावित होने वाले फैक्टर्स अलग-अलग हो सकते हैं। कुछ लोगों में जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन होती है, मतलब उनके परिवार में सफेद दाग हो सकता है। लेकिन कुछ केसेस में एनवायरमेंटल फैक्टर्स या स्ट्रेस भी इसका कारण हो सकते हैं। स्टेप टू, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर डाइट। सफेद दाग के लिए Diet Plan बनाते समय एंटीऑक्सीडेंट्स जैसे विटामिन ए, सी, ई और जिंक को शामिल करें। ये आपके स्किन सेल्स को प्रोटेक्ट करते हैं और मेलानिन प्रोडक्शन को बूस्ट करते हैं। आप इन एंटीऑक्सीडेंट्स को फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और नट्स से प्राप्त कर सकते हैं। Step three, copper rich foods. सफेद दाग के लिए Diet Plan बनाते समय कॉपर रिच फूड्स को शामिल करना एक महत्वपूर्ण कदम होता है। कॉपर एक एसेंशियल मिनरल है जो मेलानिन प्रोडक्शन के लिए जरूरी है। सफेद दाग में मेलानिन प्रोडक्शन में समस्या होती है, इसीलिए कॉपर की मात्रा को बढ़ाने के लिए कुछ खास आहार पदार्थ है जो आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। फर्स्ट, नट्स, अखरोट, काजू और बादाम में कॉपर पाया जाता है। आप इन्हें अपनी डाइट में शामिल करके कॉपर की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। एक हाथ में कुछ मिक्स्ड नट्स लेकर खाना एक अच्छा तरीका हो सकता है। Second, seeds, flax seeds, sunflower seeds और पंपकिन सीड्स भी कॉपर से भरपूर होते हैं। आप इन्हें के रूप में या सलाद में डालकर खाना शुरू कर सकते हैं। Third, whole grains. Whole grains जैसे कि बाजरा, जोवर और मक्का भी कॉपर प्रोवाइड करते हैं। आप रोटी, डोसा या खिचड़ी के रूप में इन ग्रेन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉपर एक वाइटल न्यूट्रिएंट है जो मेलानिन प्रोडक्शन को सपोर्ट करता है, लेकिन याद रहे कि इसे भी मॉडरेशन में लेना महत्वपूर्ण है।
ओवर कंजम्पशन ऑफ कॉपर भी कुछ साइड इफेक्ट्स कॉज कर सकता है, इसलिए एक न्यूट्रिशनिस्ट से सलाह लेना फायदेमंद हो सकता है। कॉपर रिच फूड्स को एक बैलेंस्ड डाइट के हिसाब से शामिल करें ताकि आप सफेद दाग के सिम्टम्स को मैनेज कर सके। Step four, omega three fatty acids. Omega three fatty acids inflammation को कम करने में मददगार होते हैं, जो सफेद दाग के पेशेंट्स के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। फ्लैक्स सीड्स, चिया सीड्स, फिश और वॉलनट्स ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स से भरपूर है। Step five, avoid trigger foods. कुछ फूड आइटम्स सफेद दाग के सिम्टम्स को बढ़ा सकते हैं। इनमें से कुछ फूड्स हैं जैसे कि सिट्रस फ्रूट्स, सॉफ्ट फूड्स और डेयरी प्रोडक्ट्स। इन्हें अपने डाइट से अवॉइड करें। Step six, stress management. Stress सफेद दाग के सिम्टम्स को बढ़ा सकता है। योगा और मेडिटेशन जैसे स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक्स अपनाएं। Step seven, consult dietitian. सफेद दाग के लिए पर्सनल Diet Plan बनाने के लिए एक डाइटिशियन से सलाह लें। वो आपके स्पेसिफिक नीड्स और कंडीशन के हिसाब से एक पर्सनलाइज्ड प्लान तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ स्टेप्स जो आपको सफेद दाग के लिए डाइट बनाते समय याद रखना चाहिए। हमेशा याद रखें कि एक बैलेंस्ड डाइट, स्ट्रेस मैनेजमेंट और डॉक्टर की सलाह से आप सफेद दाग को मैनेज कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे फ्यूचर वीडियोस को भी देख सकें। धन्यवाद आपका।